कांग्रेस की तरफ से अगर आपको मौका मिलता है, जनता इस बार आपको चुनती है अपनी सेवा के लिए, तो ऐसे विधायक बनने के बाद ऐसे कौन से पांच काम होंगे जो आप तुरंत जनता के लिए करना चाहेंगे अपने क्षेत्र में?
पहला जो काम है वो है सड़कों का, कि हर गरीब तबके तक पीने का पानी पहुंचे।
हम्म।
किसानों के सिंचाई का जो पानी है वो भी उपलब्ध कराने का हमारा तीसरा काम रहेगा।
हम्म।
मैं ये चाहता हूं कि हर बच्चा, हर गांव का बच्चा पढ़े।
हम्म। नमस्कार, rajasthan samvad में आपका स्वागत है। मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ। अब वो घड़ी आ गई है जिसका सभी को इंतजार था। अब चुनावी रण सजने लगा है। Rajasthan में विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आते जा रहे हैं, वैसे वैसे अब हर आवाज मुखर होती जा रही है। पार्टी के कार्यकर्ताओं में जोश चरम पर है। इसके इतर अगर हम जनता में जाएं तो जनप्रतिनिधियों को देखकर जनता भी अपनी समस्याएं उन्हें बता रही है, जिनसे आने वाली सरकार उन समस्याओं को सुलझा सके और उनको निजात दे सके। इसी कड़ी में आज हमारे साथ मौजूद हैं राजगढ़ लक्ष्मणगढ़ विधानसभा क्षेत्र से रिटायर्ड अधिशासी अभियंता और कांग्रेस के कार्यकर्ता अमरचंद मीना जी। सर, आपका बहुत-बहुत स्वागत है स्टूडियो में। मैं आपसे जानना चाहूंगी सर कि कांग्रेस की तरफ से अगर आपको मौका मिलता है, जनता इस बार आपको चुनती है अपनी सेवा के लिए, तो ऐसे विधायक बनने के बाद ऐसे कौन से पांच काम होंगे जो आप तुरंत जनता के लिए करना चाहेंगे अपने क्षेत्र में?
चेतना जी, पहला जो काम है वो है सड़कों का।
हम्म। जी।
सड़कें जो क्षेत्र में अच्छे किस्म की हैं तो उसका विकास भी अच्छा होता है।
जी, जी।
सड़कों से ही क्षेत्र का विकास होता है।
जी, बिल्कुल।
तो जो दूर दराज में गांव है, ढाणी है, जो अब तक सड़कों से वंचित हैं, मेरा मानना यह है कि वो भी लोग सड़कों से जुड़े और जो रोडें खराब हैं सड़कें, उनका डामरीकरण का कार्य हो।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
मेन हमारी प्राथमिकता ये रहेगी।
जी।
दूसरा है कि हर गरीब तबके तक पीने का पानी पहुंचे, क्योंकि पीने का पानी का अधिकार सब इंसान को होता है।
जी। हम्म, हम्म।
तीसरा काम ये रहेगा कि इरिगेशन, जो सिंचाई है, किसानों के सिंचाई का जो पानी है वो भी उपलब्ध कराने का हमारा तीसरा काम रहेगा।
हम्म। जी।
उसमें क्या है कि जो E R C P राष्ट्र eastern Rajasthan canal project, उसको लाने के हम सोचेंगे ताकि किसानों का जो सिंचाई की समस्या है वो हमेशा खत्म हो जाए।
जी। eastern Rajasthan. जी, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
कैनाल यदि बनती हैं और उसका सरकार पे इम्पैक्ट पड़ेगा, पब्लिक पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा, तो ये ऐसी तीसरे हमारा ये प्रोजेक्ट रहेगा ताकि पूरे क्षेत्र में हरियाली हो, पानी की समस्या से हमेशा के लिए निजात मिले।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
तीसरा हमारा रहेगा शिक्षा का।
हम्म।
क्यों कि मैं मानता हूँ मेरे बच्चे पढ़े लिखे हैं, मेरी मैडम भी पढ़ी लिखी है।
जी। हम्म।
मैं ये चाहता हूँ कि हर बच्चा, हर गांव का बच्चा पढ़े, शिक्षित हो, ताकि वो अपना भविष्य बना सके।
हम्म। हम्म, हम्म। जी।
क्यों अभी तक शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी
हम्म, पिछड़ा हुआ है।
कमी है।
आज जानकर हैरानी होती है ये चीज़ कि एक तरफ तो हम विकास की बात करते हैं और दूसरी तरफ ऐसे तबका है जो मूलभूत समस्याएं से जूझ रहा है और ये आपकी नेक दिल नेक दिल हैं और ऐसे जनप्रतिनिधि ही जनता के बीच जाने चाहिए, ऐसे जनप्रतिनिधि ही चुनने चाहिए जो ऐसे क्षेत्रों का विकास कर सके जो आज भी पिछड़ेपन से घिरे हों।
और
इसके अलावा आप क्या करेंगे?
और इसके अलावा हमारे जो भी कल्याणकारी योजनाएं अभी सरकार ने लागू कर रखी हैं, उनको जन जन तक पहुंचाना, उन योजनाओं का हर गरीब तबके को उसका लाभ मिल सके और आगे भी इस तरह की और भी योजनाएं लाते रहेंगे, सरकार से विनती करते रहेंगे ताकि गरीब आदमी, हर गरीब आदमी अपना एक स्टेटस बनाए और एक ऊंचा उठे।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म। जी। जी बिल्कुल, आपका विजन बड़ी ही तारीफ काबिल है।
और वो केवल कांग्रेस सरकार ही कर सकती है।
हम्म हम्म। मैं आपको बहुत सारी बधाइयाँ और बहुत सारी शुभकामनाएं देना चाहूँगी कि आपका जो विजन है बहुत ही नेक दिल है और आप जनता के लिए इतना काम करना चाहते हैं। मैं गुजारिश करूंगी कि आपके क्षेत्र की जनता आपको चुने। अगर आपको चुनेगी तो विकास तो अपने आप ही उनके क्षेत्र में आ जाएगा। इसके अलावा मैं जानना चाहूंगी सर कि आप जनप्रतिनिधि हैं, जनता के बीच जा रहे हैं, अभी चुनाव से पहले आपको क्या फीडबैक्स मिले हैं लोगों के?
मैं जहां भी गया हूं, ढाणी में गया हूं, मैंने एक एक गांव में गया हूं, छोटे छोटे गांव में गया हूं, वहां बुजुर्ग, युवा, माता बहनें, बच्चे केवल यही कहते हैं कि Rajasthan सरकार ने, कांग्रेस सरकार ने कितनी अच्छी स्कीमें दी हैं, कितनी अच्छी योजनाएं दी हैं, मुफ्त में इलाज हो रहा है, चिरंजीवी योजना, मुफ्त में दवाइयां मिल रही हैं, स्मार्टफोन मिल रहे हैं, खाद्य सुरक्षा की योजना मिल रही है।
हम्म। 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 जी।
अभी माननीय मुख्यमंत्री जी ने कामधेनु बीमा योजना जो लगाई लागू की है, तो इससे लोग ये कह रहे हैं कि कांग्रेस सरकार वापस रिपीट होगी।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी बिल्कुल। और
और ये भी कह रहे हैं कि Ashok Gehlot वास्तव में ही जादूगर है, जो गरीबों के लिए इतनी अच्छी योजनाएं ला रहे हैं और आगे भी लाते रहेंगे।
हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
इसलिए हम पूरे पब्लिक सब ये कह रही है कि वास्तव में ही वापस सरकार रिपीट होगी।
जी बिल्कुल, इस बात में तो कोई दो राय नहीं कि Rajasthan के जो मुख्यमंत्री हैं Ashok Gehlot जी, वो जादूगर हैं और अपनी जादूगरी से कब कोई जादू वो कर दे इसमें कोई कुछ कह नहीं सकता। इसके अलावा अगर विपक्ष की बात करूं सर, तो विपक्ष तो हमेशा इन योजनाओं को सिर्फ एक रेवड़िया बांटने का काम बता रहा है, इस पर आपकी क्या राय है?
विपक्ष को बोलने का कोई मौका ही नहीं है।
हम्म।
विपक्ष विपक्ष तो बुराई करता है।
हम्म।
जितनी भी अच्छी योजनाएं सरकार लागू करती है, गरीब तक पहुंचती है, विपक्ष ये चाहती है कि ये योजना लागू नहीं हो, क्योंकि योजना लागू होगी हर पब्लिक को उसका फायदा मिलेगा, तो कांग्रेस वापिस आएगी, रिपीट होगी, कांग्रेस में बढ़ाई होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये नहीं चाहती विपक्ष।
हम्म।
विपक्ष ये चाहती है कि गरीब गरीब रहे, ऊपर उठे नहीं।
हम्म। तो बेसिकली कांग्रेस गरीबों के उत्थान के लिए जो काम कर रही है उसके एंटी अगर आप विपक्ष को देखेंगे, बीजेपी को देखेंगे, तो वो गरीब के विकास के अलावा सारे काम कर रही है, लेकिन जो गरीब तबका है वो अभी भी उम्मीदों की राह पर है कि कोई तो आए और कोई हमारे उत्थान के लिए काम करे।
और हम करेंगे।
जी।
कांग्रेस यदि मौका देती है तो हम गरीबों को उत्थान के लिए जो भी हमसे बनेगा हम करेंगे, और वो काम केवल कांग्रेस सरकार ही कर सकती, इसलिए हमने कांग्रेस को चुना।
जी। हम्म। जी बिल्कुल। तो देखा आपने? जी, तो देखा आपने किस तरह से अमरचंद मीणा जी अपने क्षेत्र का विकास करना चाहते हैं, हर गरीब से गरीब आदमी तक वो योजनाएं पहुंचाना चाहते हैं जो सरकार इनके लिए लेकर आ रही है। हम भी उम्मीद करते हैं, गुजारिश करते हैं, अपनी आंखें खोलिए, आंख बंद करके वोट देना बंद कीजिए, ऐसे जनप्रतिनिधियों को मौका दीजिए जो आपके क्षेत्र को विकास देना चाहते हैं, आगे बढ़ाना चाहते हैं और मूलभूत समस्याएं जिनसे जूझ रहे हैं क्षेत्रवासी उनसे भी छुटकारा दिलाना चाहते हैं। तो कैसी है आपको ये वीडियो, कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। कमेंट बॉक्स में आपकी राय क्या है ये भी जरूर लिखिएगा और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि उन लोगों तक ये जानकारियां पहुंचे जो आज भी उम्मीद और विकास का इंतजार कर रहे हैं। नमस्कार।